Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कुछ 50 के अराउंड spoken english के पॉपुलर सेंटेंसेस को हम लोग तैयार कर रहे हैं। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू के अंदर भी मैंने आपको बहुत सारे सेंटेंसेस सिखाए थे और आज उसी क्रम में हम आगे बढ़ेंगे। यदि आप कुछ अच्छे और पॉपुलर इंग्लिश के सेंटेंसेस को रट लेते हैं तो भी आप अंग्रेज़ी के ऊपर काफ़ी हद तक जंग को जीत लेते हैं। यकीनन ग्रामर और वोकेबलरी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, पर अगर आप कुछ सेंटेंसेस को रट लें तो इससे भी आपको बहुत फ़ायदा होता है और आप बोलना शुरू कर पाते हैं, आपके अंदर थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ जाता है। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। पहला सेंटेंस है अ कैट स्वूप्ड या पाउंस्ड ऑन अ रैट। ये पास्ट सिंपल का वाक्य है, वर्ब की सेकंड फॉर्म आई है। एक बिल्ली ने चूहे पर झपट्टा मारा था। अब झपट्टा मारने के लिए क्या वर्ड सिखाया मैंने आपको? स्वूप और पाउंस। नेक्स्ट है a drone stung me. Drone एक कीड़े का नाम है। स्टंग यानी डंक मारना, स्टिंग की सेकंड फॉर्म होती है स्टंग। एक कीड़े ने मुझे डंक मारा था। ठीक है, नेक्स्ट है a rat has nibbled my book. Nibbled का क्या अर्थ होता है? कुतरना। चूहा जिस प्रकार से अपने दांतों से कुतरता है किसी भी चीज़ को, तो कुतरने की इंग्लिश क्या होती है? निबल। और पास्ट टेंस में निबल्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म। एक टैक्सी ने एक स्कूटी को टक्कर मारी थी या वो उससे भिड़ गई थी, तो भिड़ने के लिए क्या वर्ड आएगा? कोलाइड। कोलाइड की second form collided. A taxi collided with a scooty. ठीक है, तो आज के इस चैप्टर में आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी वर्ब्स और कई अच्छे मीनिंग सीखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट है a thorn pricked my foot. एक कांटा मेरे पैर में चुभा था। तो चुभने को क्या बोलेंगे? Prick, P R I C K. और सेकंड फॉर्म है इसलिए पीछे ईडी लग जाएगा। और कांटे को क्या कहेंगे? Thorn, T H O R N. A thorn pricked my foot. A wasp is hovering on flowers. अब वास्प क्या होता है? भंवरा, एक काले रंग का कीड़ा होता है। और होवर करने का मतलब होता है मंडराना। मंडराना, जिस प्रकार अगर कोई हेलीकॉप्टर भी किसी बिल्डिंग के ऊपर मंडरा रहा है तो वहाँ पर भी वर्ड आएगा hovering, H O V E R. तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है, भंवरा फूलों पर मंडरा रहा है।
A R Rahman is a maestro. Maestro का क्या अर्थ होता है? उस्ताद, और वो भी संगीत के। तो ए आर रहमान संगीत के उस्ताद हैं। माइस्ट्रो वर्ड बहुत अच्छा है, आपको आना चाहिए। M A E S T R O, maestro आपको टीवी में भी बहुत सुनने को मिलेगा। नेक्स्ट है apply balm on forehead. Balm, balm की स्पेलिंग इंग्लिश में होती है बी ए एल एम और फोरहेड यानी माथा। Are you hard of hearing, क्या आप ऊंचा सुनते हो? यदि आप कुछ बोल रहे हैं और सामने वाले को सुनाई नहीं दे रहा है और वो बार बार कह रहा है क्या क्या, तो आप कह सकते हो are you hard of hearing, क्या आपको ऊंचा सुनता है? और वैसे ज़िंदगी में काफ़ी लोगों को ऊंचा सुनाई देता है तो उनको फिर हियरिंग एड देनी पड़ती है, एक कान में मशीन लगती है उनके। नेक्स्ट है bank sanctioned me loan. Loan देने के लिए क्या वर्ड आएगा? सैंक्शन किया गया है लोन, ठीक है, या फिर ग्रांट किया गया है। सैंक्शन वर्ड की स्पेलिंग याद कर लो, S A N C T I O N. Next है be a yes man. Yes man बनो। बी का मतलब होता है होना या बनना। Be a yes man, yes man बनो मतलब कभी किसी चीज़ के लिए मना मत करो। कई लोग होते हैं जिनका नेगेटिव एटीट्यूड होता है, हर चीज़ पे मना करते हैं, ये नहीं करेंगे, नहीं वहाँ नहीं जाएंगे। और यस मैन जो हमेशा तैयार रहते हैं हर काम करने के लिए। तो be a yes man, always say yes. Bhagat Singh is a martyr. अब मार्टियर वर्ड भी आपको टीवी में बहुत सुनने को मिलेगा। मार्टियर का अर्थ होता है शहीद, तो he is a martyr, M A R T Y R. अच्छे से स्पेलिंग याद कर लेना। नेक्स्ट है bind him with a rope. Bind का अर्थ होता है बांधना, उसे रस्सी से बांधो, रोप यानी रस्सी। Bind him with a rope. Next है bird is fluttering its wings. Wings का अर्थ होता है पंख और फ्लटर करने का मतलब होता है फड़फड़ाना। दोस्तों मीनिंग्स की कमी की वजह से, वोकैबुलरी अच्छी नहीं होने की वजह से हम बहुत सारे सेंटेंसेस नहीं बना पाते हैं। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि अक्सर जो हम आसपास देखते हैं उन्हें इंग्लिश में क्या कहा जाता है, ये मीनिंग्स आपको पता हो। जैसे फ्लटर। नेक्स्ट है चिड़िया चहचहा रही है। अब चहचहाने को इंग्लिश में हम एक तो बोलते हैं ट्विटर, और एक बोलते हैं चिर्प। तो बर्ड is twittering और बर्ड is chirping, चिड़िया चहचहा रही है। बुक्स टॉपल्ड ओवर, जैसे किताबों को एक के ऊपर एक रखा हुआ था और वो धड़ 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 करके गिर गई, तो इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे हम? बुक्स टॉपल्ड ओवर। तो टॉपल्ड ओवर का क्या अर्थ है? ऐसे एक एक करके गिर जाना। नेक्स्ट है ब्रीज is blowing, सुहावनी हवा बह रही है। तो ठंडी सुहावनी हवा को हम इंग्लिश में बोलते हैं breeze, B R double E Z E, breeze is blowing. Next है बकल your belt, अपना बेल्ट बांधो। बकल करो अपने बेल्ट को, मतलब उसको बांधो। नेक्स्ट है बिजनेस is flourishing, धंधा बहुत ही फ्लरिश कर रहा है, मतलब अच्छे से फल फूल रहा है, अच्छा चल रहा है। Business is flourishing. Next है दे वर शॉर्ट लिस्टेड, उनको शॉर्ट लिस्ट किया गया था, मतलब उन्हें चुना गया था। अगला है चिल्ड्रन क्लस्टर्ड राउंड मी। तो क्लस्टर्ड का क्या मतलब होता है? क्लस्टर का मतलब होता है इकट्ठा होना। Cluster, C L U S T E R, बच्चे मेरे आसपास क्लस्टर हो गए थे, मेरे चारों तरफ इकट्ठा हो गए थे, उन्होंने मुझे क्लस्टर किया था। Chinki puts on sash on her face. अब ये गर्ल्स को बहुत अच्छा लगेगा एक वाक्य, और स्पेशली ये शब्द दुपट्टा। तो दुपट्टा को इंग्लिश में हम बोलते हैं सैश, एस ए एस एच, और पहनने को उसके लिए वर्ड आएगा पुट ऑन। तो चिंकी अपने चेहरे पर दुपट्टा बांधती है। इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? Chinki puts on sash on her face. ठीक है, तो चिंकी मुंह पर दुपट्टा बांधती है, वह मुंह पर दुपट्टा बांधती है। सैश वर्ड याद कर लेना। चिंकी झूले झूल रही है, तो चिंकी झूल रही थी, चिंकी वॉज स्विंगिंग। अब स्विंग, झूले को भी इंग्लिश में स्विंग बोलते हैं, और झूला झूलने के लिए जो वर्ब है वो भी है स्विंग, तो स्विंगिंग। नेक्स्ट है चिंटू ने सिक्का निगल लिया। अब निगलने को इंग्लिश में बोलते हैं स्वैलो, जैसे चबाने को बोलते हैं chew, C H E W, ठीक है, ऐसे ही निगल लेने को बोलते हैं स्वैलो। तो चिंटू ने सिक्का निगल लिया है, Chintu has swallowed a coin. जाले साफ करो, क्लीन the webs. Webs का मतलब होता है जाले। ठंडी हवा से मुझे झुनझुनी उठी, मैं सिहर गया, तो मुझे टिंगल हुआ। ठंडी हवा ने मुझे टिंगल किया, tingle, T I N G L E.
फिर है एक घंटे के अंदर वापस आ जाना, come back within an hour. Within का मतलब होता है अंदर अंदर। Dam cannot withhold pressure. Withhold करने का मतलब होता है सहन करना। डैम ये दबाव सहन नहीं कर सकता, डैम टूट जाएगा, उसमें से पानी बाहर आ जाएगा। जो ये डैम है, बांध है, ये विदहोल्ड नहीं कर सकता, मतलब सहन नहीं कर सकता प्रेशर। मोल भाव करने को बोलते हैं बार्गेन। बार्गेन की स्पेलिंग अच्छे से याद कर लेना। बार्गेनिंग करना मतलब मोल भाव करना। Okay, don't be a puppet, कठपुतली मत बनो। बी मतलब बनना या होना, पपेट यानी कठपुतली। तो कोई अगर किसी के इशारों पर चलता है तो हम कह सकते हैं कि पपेट मत बनो, कठपुतली मत बनो, अपने डिसीजन खुद लो। ठीक है, नेक्स्ट है डोंट बॉदर मी या डोंट वैक्स मी। किसी को बॉदर करना या वैक्स करना मतलब परेशान करना। मुझे परेशान मत करो, डोंट बॉदर मी या डोंट वैक्स मी। नेक्स्ट है डोंट कॉक्स मी या डोंट कैजोल मी। कॉक्स और कैजोल का अर्थ होता है बहलाना, फुसलाना। किसी को बहलाना फुसलाना कोई काम करने के लिए उसको हम बोलते हैं कॉक्स या कैजोल। डोंट कंपेल मी, इसका अर्थ होता है किसी को कंपेल करना मतलब फोर्स करना, मजबूर करना। तो मुझे कंपेल मत करो। ठीक है, इनको आप अच्छे से याद कर लेना। यदि कोई आपसे ऐसा कहता है डोंट कंपेल मी तो आपको उसका मीनिंग समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट है डोंट क्राई ओवर ट्रिफल्स। ट्रिफल्स का मतलब होता है छोटी मोटी बातें। तो डोंट क्राई ओवर ट्रिफल्स, छोटी मोटी बातों पर रोया मत करो। ट्रिफल्स। डोंट एम्बेरस मी, मुझे एम्बेरस मत करो मतलब मुझे शर्मिंदा मत करो। डोंट एम्बेरस मी, एम्बेरस की स्पेलिंग कई बार पूछी जाती है, E M B A double R A double S. Embarrass करना मतलब शर्मिंदा करना। Don't evade my question, evade मतलब बचना, टालना किसी के सवाल को। तो डोंट इवेड माय क्वेश्चन मतलब मेरे सवाल से बचो मत, तुम्हें जवाब देना होगा। Don't exceed the speed, speed को मत बढ़ाओ। ठीक है, स्पीड बढ़ाने को हम एक्सिलरेट भी बोलते हैं। आपने एक्सिलरेटर वर्ड सुना होगा। तो don't exceed the speed. Next है डोंट फाइंड फ्लॉज। फ्लॉ का मतलब होता है गलती, तो गलतियां मत ढूंढो। कई लोगों की आदत होती है वो बस गलतियां ढूंढते रहते हैं, गलतियां निकालते रहते हैं। तो don't find flaws. Don't flare up without reason, बिना कारण के भड़को मत।
तो फ्लेयर अप होने का मतलब होता है भड़कना, बिना कारण के भड़को मत। Don't flare up without reason. Don't flatter. Flatter का मतलब होता है किसी को मस्का लगाना, मक्खन लगाना, किसी की चापलूसी करना, फ्लैटर। और देखते हैं आगे, डोंट फ्लिंग बेसलेस चार्जेस। तो बेसलेस मतलब निराधार और फ्लिंग मतलब होता है फेंकना और चार्जेस का मतलब होता है आरोप। तो निराधार आरोप मत लगाओ। लापरवाही, फ्लिंग का मतलब होता है लापरवाही से फेंकना किसी भी चीज़ को, और यहाँ पे क्या फेंका जा रहा है? निराधार किसी के ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं। तो झूठे बिना मतलब के आरोप मत लगाओ। नेक्स्ट है don't gulp down hot tea. Hot tea यानी गर्म चाय। गल्प डाउन मतलब उसको तेजी से उसका घूंट ले लेना, गल्प डाउन करना। तो गर्म चाय है, गर्म सूप है, उसे तो फूंक मार के धीरे धीरे पीना होता है। तो डोंट गल्प डाउन मतलब तेजी से मत पियो। गाइज ये सब बहुत काम के हैं, आप इन्हें बोलना शुरू करेंगे, तीन चार बार बोलेंगे तो धीरे धीरे ये आपकी ज़ुबान पे आ जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है डोंट हॉल्ट, रुको मत। हॉल्ट मतलब होता है रुकना, स्टॉप और हॉल्ट एक ही चीज़ होती है। नेक्स्ट है don't hamper the traffic, traffic को मत रोको। हैम्पर करना मतलब बीच में आके कहीं खड़े हो जाना और पीछे का ट्रैफिक सारा ख़राब करना। डोंट हैरेस मी, मुझे हैरेस मत करो मतलब सताओ मत। हैरेसमेंट वर्ड आपने सुना होगा। नेक्स्ट है don't harp on this topic. अब हार्प एक बाजा होता है, तो इस टॉपिक का बाजा मत बजाओ मतलब इस बात का राग मत अलापो, इस बात से अब आगे बढ़ो, एक गीत मत गाते रहो हमेशा। नेक्स्ट है डोंट हेजिटेट, झिझको मत। ठीक है, जो भी कहना है खुल के कहो, जो भी करना है करो, हेजिटेट मत करो, झिझको मत। कई लोग इंग्लिश बोलने में बहुत हेजिटेट करते हैं, इस वजह से नहीं सीख पाते। नेक्स्ट है डोंट मेक फ्लिम्जी एक्सक्यूजेज या लेम एक्सक्यूजेज। फ्लिम्जी एक्सक्यूजेज और लेम एक्सक्यूजेज का मतलब होता है फालतू के बहाने। एक्सक्यूजेज मतलब बहाने और फ्लिम्जी एक्सक्यूजेज या लेम एक्सक्यूजेज मतलब फालतू के बहाने। डोंट मिसलीड हिम, उसे दिशा भ्रमित मत करो। किसी को मिसलीड करने का मतलब होता है उसको गलत डायरेक्शन देना, उसको गलत दिशा दिखाना। डोंट मॉक एट हिम, उसका मजाक मत उड़ाओ। किसी का मॉक करने का मतलब होता है उसकी मजाक उड़ाना। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको कुछ समझ में आया होगा।
अब इसमें समझना क्या है, आपको इनके रट्टे लगाने हैं, सीधी सी बात है। मैं आपके लिए सब कुछ लेके आऊँगा, ग्रामर भी लेके आऊँगा, बहुत सारी वोकेबलरी भी लेके आऊँगा और कुछ रेडीमेड सेंटेंसेस जिनको आप डायरेक्ट लर्न करके और बार-बार बोल के इनकी प्रैक्टिस कर सकते हो, ऐसे सेंटेंस भी लेके आऊँगा। ठीक है, सो कीप it up, मेहनत करते रहें, इंग्लिश को सीखें, अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करें। I will see you soon. यदि चैनल पे नए हैं तो इसको तुरंत सब्सक्राइब करें and like and share this video. कुछ पूछना चाहते हैं या हमारे काम को अगर आप पसंद करते हैं या कोई कमी बताना चाहें तो कमेंट बॉक्स में बताएं। जल्दी फिर मिलेंगे अगले पार्ट के साथ।